नमस्कार विद्यार्थियों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel में। विद्यार्थियों, आज हम पढ़ेंगे ह्यूमन डेवलपमेंट का सेकंड टॉपिक है हमारा MIDDLE ADULTHOOD. MIDDLE ADULTHOOD कौन सी फेज होती है, किस एज के ग्रुप के व्यक्ति इस एज में आते हैं, इस फेज में आते हैं और इसकी डेफिनेशन, आज हम इन सब चीज़ों के बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं MIDDLE ADULTHOOD के बारे में। MIDDLE ADULTHOOD यह वह अवस्था होती है जिसमें उम्र 41 वर्ष से 60 वर्ष तक की होती है। आप सभी लोग जानते हैं मिडिल मतलब मध्य, मध्य प्रौढ़ावस्था। एक अर्ली एडल्टहुड है, MIDDLE ADULTHOOD है और लेट एडल्टहुड है। तो अर्ली एडल्टहुड क्या होती है? जो 41 वर्ष से पहले की अवस्था होती है, और MIDDLE ADULTHOOD 41 से 60 वर्ष की अवस्था, और लेट एडल्टहुड क्या हुई? 60 से ऊपर वर्ष की अवस्था। तो MIDDLE ADULTHOOD जिसमें 41 साल से लेकर 60 साल तक के व्यक्ति आते हैं। अब हम उदाहरण के रूप में ले लें तो हमारे मम्मी पापा, हमारे चाचा चाची या जो भी 41 से 60 साल के बीच में आते हैं, वो सारे लोग MIDDLE ADULTHOOD वाली फेज में आते हैं। यह यंग एडल्टहुड के बाद और ओल्ड एज के पूर्व की अवस्था होती है। इस दौरान हर व्यक्ति में कुछ शारीरिक, मानसिक और सामाजिक परिवर्तन देखे जाते हैं। शरीर की कार्यक्षमता इसमें धीरे-धीरे कम होने लगती है। भोजन के प्रति संवेदनशीलता, जैसे कि तनाव, छोटी-छोटी बातों पर तनाव लेना, थकावट की स्थिति भी देखी जाती है। मनुष्य में तनाव की स्थिति और कुछ चिड़चिड़ापन भी देखा जाता है। आप लोगों ने देखा होगा कि आपके घर में आ, या फिर आपके दादा दादी की एज हो 60 साल या मम्मी पापा की 40 के बाद आप लोग देखना 45 साल की उम्र में क्या होता है कि मम्मी पापा छोटी-छोटी बातों में भूलने लगते हैं। तो एक भूलने की स्थिति भी देखी जाती है। महिलाओं में क्या होता है, मासिक धर्म इस एज में आकर हार्मोन के बदलाव की वजह से बंद हो जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, मेनोपॉज की स्थिति कहते हैं। मेनोपॉज की स्थिति की वजह से कई महिलाओं में निराशा की स्थिति भी देखी जाती है। निराशा क्यों? क्योंकि उनमें कई शारीरिक मानसिक परिवर्तन आते हैं। इस एज में कई लोग माँ-बाप बन चुके होते हैं और इस एज को देखा जाए तो एक तरीके से माँ-बाप के एज की अवस्था या पेरेंटिंग फेज भी कहा जाता है। तो चलिए अब हम देखते हैं इनकी कुछ डेफिनेशन के बारे में।
विद्यार्थियों, MIDDLE ADULTHOOD की डेफिनेशन यदि हम देखें तो इसमें कई वैज्ञानिकों ने अपनी अपनी राय रखी है। अब हम बात करते हैं एरिक एरिक्सन वैज्ञानिक की। ये एक साइकोलॉजिस्ट थे और इन्होंने भी अपनी कुछ राय इसमें रखी है। एरिक एरिक्सन के अनुसार MIDDLE ADULTHOOD अथवा मध्य प्रौढ़ावस्था को साइको सोशल डेवलपमेंट की आठवीं अवस्था के रूप में बताया जाता है। आठवीं अवस्था इनकी क्या है? साइको सोशल डेवलपमेंट के अनुसार आठवीं अवस्था में क्या बताया गया है? Generativity versus stagnation. Generativity means उदारता और स्टैग्नेशन मीन्स स्थिरता। मतलब इस फ़ेज़ में आने के बाद एक किसी व्यक्ति विशेष में उदारता के साथ साथ स्थिरता के गुण भी देखे जाते हैं। एरिक एरिक्सन ने बताया कि इस फ़ेज़ में किसी भी एडल्ट में पेरेंटिंग के गुण मैच्योर हो जाते हैं। पेरेंटिंग मीन्स मतलब कई व्यक्ति, कई आदमी, कई लोग इसमें आकर, इस एज में आकर माँ बाप बन चुके होते हैं और उनमें पेरेंटिंग का गुण देखा जाता है और उम्र के साथ साथ व्यक्ति में एक स्थिरता भी देखी जाती है। एरिक एरिक्सन के अनुसार किसी व्यक्ति विशेष में खुशी के साथ साथ जीवन यापन करने की चाहत बढ़ जाती है और सम्मान के साथ साथ भौतिक साधनों के साथ मात्र खुशी को ही वह अपने जीवन यापन करने का ज़रिया मानता है। उसमें किसी भी व्यक्ति विशेष में उदारता के साथ साथ एक स्थिरता के गुण इसमें पनपने लगते हैं या ज़्यादातर देखे जाते हैं। यह अवस्था मध्य प्रौढ़ावस्था कहलाती है। दूसरे वैज्ञानिक की बात करें तो डैनियल जे लेविंसन के अनुसार, डैनियल जे लेविंसन, इन्होंने क्या किया, इन्होंने 19 से 20, 1920 से लेकर 1920 से लेकर उन्नीस सौ चौरानवे तक पॉजिटिव एडल्ट डेवलपमेंट के फ़ील्ड के बारे में जानकारी दी और उनके बा, उसके बारे में खोजबीन भी की। इन्होंने एडल्टहुड की बहुत ही खास थ्योरी स्टेज क्राइसिस व्यू के बारे में जानकारी दी। मतलब इस स्टेज में आकर कौन-कौन से क्राइसिस होते हैं, क्राइसिस मतलब कौन-कौन सी चुनौतियों का सामना करना पड़ता है, उन्होंने इस थ्योरी के जरिए बताया। और इस एज के व्यवहारात्मक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक विकास के बारे में भी बताया। व्यवहारात्मक मतलब बिहेवियर चेंज, चेंजेस। सब इस एज में आने के बाद कई लोगों का बिहेवियर चेंज हो जाता है। आप लोग भी देखते होंगे कि आपके मम्मी पापा भी धीरे धीरे एज के साथ साथ उनके बिहेवियर में चेंज आ रहा होगा। सामाजिक मतलब कई तरह के सामाजिक सोशल इशू होते हैं, उनमें भी चेंजेस देखा जाता है। मनोवैज्ञानिक मतलब याददाश्त का कम होना, चिड़चिड़ापन या मनोवैज्ञानिक में कई सारी चीज़ें आती हैं। तो यह तनाव की स्थिति, थकावट की स्थिति, बहुत सारी चीज़ें इसमें देखी जाती हैं। पॉजिटिव एडल्ट डेवलपमेंट एडल्टहुड फ़ेज़ में कैसे किया जा सकता है, इसके बारे में भी डैनियल जे लेविंसन ने विस्तार से बताया। मतलब इस एडल्टहुड में, मिडिल एडल्टहुड फ़ेज़ में पॉजिटिव एडल्ट मतलब किसी भी एडल्ट का एक पॉजिटिव डेवलपमेंट कैसे किया जा सकता है। पॉजिटिव डेवलपमेंट मतलब एक सकारात्मक विकास कैसे होना चाहिए, उन्होंने इसके बारे में भी जानकारी दी। फ्रूड और पियाजे के अनुसार अगर हम मिडिल एडल्टहुड की परिभाषा देखें तो जीन पियाजे, इन्होंने जीन पियाजे और फ्रूड ने इस अवस्था के उम्र के व्यक्तियों को achievement of complete development at the adolescence phase की फ़ेज़ कहा। मतलब एक जो क्या बोलना चाहिए, युवा अवस्था के बाद की जो अवस्था होती है, उस एज में आकर व्यक्ति अचीवमेंट मतलब एक कंप्लीट डेवलपमेंट को अचीव कर लेता है, उसका पूर्णतः विकास हो चुका होता है और उसके बाद उसमें एक अनुभव की स्थिति भी देखी जाती है। फ्रूड के अनुसार मध्य प्रौढ़ावस्था वह अवस्था है जिसमें जेनिटल स्टेज अंतिम अवस्था होती है। जेनिटल स्टेज मतलब जिसमें सभी पेरेंट माँ बाप बन चुके होते हैं और महिलाओं में मासिक धर्म भी बन चुका, बंद हो चुका होता है, जिससे महिलाओं में मेनोपॉज की स्थिति बन जाती है। लिंग हार्मोन भी कम बनने लगते हैं, जैसे पुरुषों में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन और महिलाओं में भी कई हार्मोन की कमी देखी जाती है। तथा व्यक्ति इस फ़ेज़ में संतुलन कायम करने की कोशिश करता है। संतुलन चाहे निजी ज़िंदगी में हो या बाहरी ज़िंदगी में, दोनों में परिपक्वता के साथ सामंजस्य बिठाने की कोशिश की जाती है। तो फ्रूट के अनुसार इस फ़ेज़ को क्या क्या गया है? संतुलन कायम करने की अवस्था, या इसमें जेनिटल फ़ेज़ जो होती है वो अंतिम फ़ेज़ मानी जाती है। तो आज विद्यार्थियों, हमने मिडिल एडल्टहुड की डेफिनेशन, the middle adulthood क्या होती है इसके बारे में पढ़ा। अगले अध्याय में हम पढ़ेंगे इसके कुछ फिजिकल चेंजेस के बारे में। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।